दर्भंगा में आपका स्वागत है जो इतिहास और सांस्कृतिक विरासत से एक सम्रिद्ध सहर है बिहार के केंद्र में स्थित दर्भंगा कुछ सबसे शांदार वास्तु सिल्प, कृतियों और स्वरद्धे धार्मिक अस्थलों का एक घर है सहर के सबसे प्रमुख स्थलों में से एक है शामा मंदिर जी हाँ ये शामा मंदिर हिंदू देवी काली को समर्पित एक सुन्दर मंदिर है उत्तर भारतिये मंदिरों की पारंपडिक शैली में निर्मित श्यामा मंदिर, जटिल नकासी और सांतिपुर्ण वातावरन का केंद्र है जो इसे भक्तों और परियटकों के लिए समान रूप से लोकप्रिय स्थान बनाता है सरे मंदिर के बारे मां बतेल जो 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 इसे मंदिर कते पुडान छे और की महात में मंदिर जट शे अधि मंदिर के निर्मावान 1923, शुदुत पहिने से वेलल लेकिंगि 1923 में विदिवत जवया के स्थापना गलिठां महाराया धिराजा डॉक्तर सरकामेश्वर सिंग अप कि निए उनका चितापर इंदीर वना तो इवे तानुष्वार शींगी के प्रयास रहल कि तांत्रिक बिधी से मंधिर बनावाओ जे अकड़ अनेकों विशेस्ता छे जाना एकनों अपने भूमब मंधिर के तक्षिन अपने ठोड़े ठार्व हो जा तुब ठंधा पढ़ेत दर्भंगा में एक और दर्शनिय स्थल है जिसका नाम है राम बाग राम बाग एक विशाल उद्ध्यान है जो शहर की हलचल से शांतिपुर्ण पलायन का काम करता है राम बाग में एक सुन्दर तालाब है जो इसे इत्मिनान से टहन ले या पडिवार और दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने के लिए एक आदर्स अस्थान बनाता है दर्भंगा के इतिहास में रुची रखने वालों के लिए कामेश्वर सिंग के महल की यात्रा पेहद आवश्यक है यह आश्चर जनक महल राजा कामिश्वर सिंग के द्वारा बनवाया गया था और अब यह एक संग्राहल है जो इस छेत्र के इतिहास और संस्कृती को प्रदर्शित करता है दर्भंगा की कोई भी यात्रा दर्भंगा पैलेस के यात्रा के बिना उड़ी नहीं मानी जाती जो इस छेत्र की स्थापत्य विरासत का एक शांदार उधारन है उत्तर भारतिये महलों की पारमपडिक शैली में निर्मित दर्भंगा पैलेस, जटिल नकासी, सुन्दर आंगन और विसाल हॉल को अपने आप में समेटे हुए है जो इसे देखने के लिए एक वास्तविक चमतकार बनाते हैं चाहे आप इतिहास के शौकीन हो या बस कुछ समय के लिए ही सहर की भीरभार जिंदगी से बचना चाहते हूं तो दर्भंगा में सभी के लिए कुछ ना कुछ है तो आईए समरिध सांस्कृतिक विरासत के इस सहर को एक्स्प्लोर करें और यादों को जीवन भर याद रखें मैं बिहार हूँ